जिमनी का इंतज़ार तो बहुत हो गया, लेकिन शायद उससे पहले कुछ और ज़बरदस्त भारत में आने वाला है। और आज मैं बात करूंगा जीप रेनेगेड की। दरअसल ये गाड़ी भी भारत में टेस्ट होते हुए काफ़ी बार Spy हो चुकी है और जो आप फोटोग्राफ्स देख रहे हैं वो इंडिया के ही हैं। ये गाड़ी दोनों फोर बाई टू और फोर बाई फोर ऑप्शंस में आती है। तो ऐसा कहा जा रहा था कि ये गाड़ी जिमनी की मार्केट भी खाएगी और साथ ही साथ Hyundai Creta और Kia seltos की भी, क्योंकि ये गाड़ी दिखने में एक प्रॉपर ऑफ रोड एस यू वी जैसी लगती है और क्योंकि ये है भी, लेकिन इसका फोर बाई टू वेरिएंट काफी सस्ते दाम पर भारत में मिल सकता है। और आज इस वीडियो में मैं आपको ये ही बताऊंगा कि कैसे अगर ये गाड़ी सही दाम पे भारत में आती है तो Kia seltos, Hyundai Creta या फिर टाटा हैरियर, इन सभी गाड़ियों को ये बहुत बढ़िया टक्कर देगी। सबसे पहले तो हम इसके फोर बाई टू मॉडल की बात कर लेते हैं। ये गाड़ी फ्रंट व्हील ड्राइव होगी और अगर इसमें वही फीचर्स हुए जो कि इंटरनेशनल मार्केट में इसमें आते हैं तो ये काफी जबरदस्त टक्कर देगी Kia seltos और Hyundai Creta को इसके फीचर्स से, क्योंकि वो दोनों गाड़ियां भी अपने फीचर्स के लिए ही ज्यादा जानी जाती हैं। अब बेसिक फीचर जैसे L E D projector headlamp, day time running lights, L E D tail lamps, automatic headlamps, rain sensing wiper, automatic climate control, ये सब चीजें तो बेसिक है जो कि आपको हर गाड़ी में आजकल मिल ही रही है। लेकिन कुछ और कूल चीजें भी हैं जैसे कि मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं इसके रिमूवेबल रूफ टॉप की। जी हाँ, आप रेनेगेड का रूफ टॉप उसी तरह से अलग कर सकते हैं जैसे कि जीप की रूबिकॉन में होता है। आप फ्रंट और रियर साइड के दोनों माउंट्स को एलन की से रिमूव कर सकते हैं और इसमें एक रोडस्टर गाड़ी का मजा ले सकते हैं। इसमें कूल्ड ग्लव बॉक्स है, रियर एयर कॉन वेंट्स हैं, electronically adjustable seats with lumbar support जो कि बहुत बढ़िया है। और इसका जो स्टीयरिंग व्हील है वो लेदर कवर्ड है और बहुत बढ़िया क्वालिटी का लेदर इसमें यूज किया गया है। कीलेस एंट्री भी है और पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी दिया गया है। अब सेफ्टी के मामले में देखा जाए तो इसमें ड्यूल फ्रंट एयरबैग्स हैं, साइड में भी एयरबैग दिए गए हैं, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम यानी ए बी एस भी है। और सबसे बड़ी जो टेक्नोलॉजी अभी जीप ने यूज की है वो है electronic brake force distribution system, जो कि ब्रेकिंग के फंक्शन में बहुत अच्छी हेल्प करता है। बाकी ई एस पी और ट्रैक्शन कंट्रोल तो है ही, लेकिन मैं बार बार यही कह रहा हूँ कि ये फोर बाई टू जो मॉडल आएगा इसका, ये क्रेटा, किया और हैरियर से टक्कर लेगा, क्योंकि इसका जो साइज है वो चार मीटर से थोड़ा ज्यादा है। अगर ये सब फोर मीटर होती तो मैं कहता कि ये टक्कर लेगी ब्रेजा से या फिर वेन्यू से या फिर और भी जितनी भी सब फोर मीटर गाड़ियां हैं उनसे। खैर, अब आते हैं इसके पावर पे। अब इंटरनेशनल मार्केट्स में इसमें काफी ज्यादा इंजन वेरिएंट्स आते हैं, लेकिन भारत में मुझे लगता है दो मेजर इंजन जरूर आएंगे, एक डीजल और एक पेट्रोल, जिसमें पेट्रोल वाले में एक सौ साठ बी एच पी और ढाई सौ न्यूटन मीटर टॉर्क होगा, जो कि मुझे काफ़ी जेन्युइन नंबर लगते हैं अगर ये गाड़ी लाई जाएगी। और डीजल वाला थोड़ा ज़्यादा ही पावरफुल लगता है इसके प्राइस से, तो मुझे वो लगता है कि वो फोर बाई फोर वेरिएंट में लाया जाएगा और उसकी पावर फिगर्स हैं one hundred seventy B H P और three hundred fifty newton metres of torque, जो कि काफ़ी अच्छे नंबर हैं इतनी कम साइज की गाड़ी के लिए। अब आते हैं प्राइस पे। अगर हम बात करें फोर बाई टू वेरिएंट की तो वो ग्यारह से बारह लाख के बीच आ सकता है आराम से, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट्स में भी इसका जो बेस मॉडल है वो अठारह हज़ार यू एस डॉलर से शुरू हो गया। अगर उसमें से थोड़े बहुत फीचर्स भी ये लोग काट लेते हैं तब भी ये गाड़ी आराम से ग्यारह बारह लाख के बीच आ ही जाएगी। और जो उसका फोर बाय फोर वेरिएंट होगा वो महंगा होगा, और जैसा कि जीप अपने कंपास के साथ करती है उसे वो ट्रेल हॉक बैज देगी। तो ट्रेल हॉक बैज के साथ होगा क्या कि गाड़ी को फोर डब्ल्यू डी यानी फोर व्हील ड्राइव दिया जाएगा। अब वो एक प्रॉपर ट्रांसफर केस के साथ आएगी ऐसा मुझे नहीं लगता, उसमें वही electronically power distribution function use होगा। In comparison to other off road vehicle वो उतना कारगर तो नहीं लगता पेपर पे, लेकिन इसके टेस्ट अगर ढंग से किया जाए और देखा जाए तो ये तो तभी पता लग पाएगा कि ये कितना कारगर है। लेकिन फिर भी ये गाड़ी ऑल फोर व्हील को पावर देगी और जिससे ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा केपेबल हो जाएगी as compare to four by two cars. तो ये गाड़ी अगर पंद्रह से सोलह लाख में भी जीप लाती है, क्योंकि जीप की प्राइसिंग थोड़ी हाई लेवल पे रहती है, फिर भी ये गाड़ी पंद्रह से सोलह लाख में अगर एक्स शोरूम भी मिल जाए तो उसमें इलेक्ट्रॉनिकली काफ़ी ज़्यादा केपेबल फीचर्स हैं, जिससे इस गाड़ी का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मुझे तो ये लग रहा है कि जिमनी के साथ साथ ये गाड़ी भी इंडिया में इसी साल के एंड तक आ जाएगी। और खुद जीप कंपनी के हेड ने ये बात कही है कि हम जीप रेनेगेड को इंडिया में ज़रूर लाएंगे, लेकिन अभी हम मार्केट को समझने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए हमने इसके ट्रायल्स पे थोड़े टाइम के लिए रोक लगा दी है, मगर ये गाड़ी भारत आएगी कंफर्म्ड है। तो ऐसे ही ऑटोमोबाइल से जुड़ी बातों को जानने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, ताकि हम मिलें अगली वीडियो में फिर से, और तब तक के लिए धन्यवाद।